पुलिस विभाग पर गढ़ परिसर की भूमि पर नाजायज अतिक्रमण का आरोप, प्रतिनिधिमंडल ने नगर परिषद आयुक्त के नाम दिया ज्ञापन। Churu के ऐतिहासिक गढ़ पर पुलिस विभाग द्वारा नाजायज अतिक्रमण किए जाने का आरोप लगा है। प्रतिनिधिमंडल ने इस संबंध में नगर परिषद आयुक्त के नाम ज्ञापन भी दिया। प्रतिनिधिमंडल के सदस्य बीनासर निवासी एडवोकेट नरेंद्र सिंह ने ज़्यादा जानकारी देते हुए मंगलवार को बताया कि Churu का गढ़ विरासत भवन और स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध है। राज्य सरकार द्वारा गढ़ की मरम्मत और सौंदर्यकरण के लिए बजट 2022-23 में पाँच करोड़ रुपए भी दिए हैं, जो रुपए स्वीकृत होकर के पुरातत्व विभाग द्वारा इस गढ़ की मरम्मत और सौंदर्यकरण के लिए कार्य आरंभ कर दिया गया है। पुलिस विभाग द्वारा काफ़ी दिनों से परिसर की भूमि पर नाजायज अतिक्रमण किया हुआ है और धीरे धीरे अतिक्रमण को बढ़ाया जा रहा है। गढ़ परिसर तत्कालीन रजवाड़ा परिवार से जुड़ी हुई होने के कारण बाद में राज्य सरकार द्वारा इसे नुजुल संपत्ति घोषित कर दिया गया था। नुजुल संपत्ति होने के कारण नगर परिषद द्वारा इसे विरासत भवन स्थापत्य के लिए सूचीबद्ध किया गया है। गढ़ परिसर आज़ादी की लड़ाई में प्रतिरक्षा में चांदी के गोले दुश्मन सेना पर दागने वाला विश्व का एकमात्र किला होने से विश्व प्रसिद्ध है। गढ़ में पुलिस विभाग को पट्टा जारी होना प्रक्रियाधीन होने से राजपूत समाज और आमजन में रोष व्याप्त है। ज्ञापन के जरिए मांग की गई कि उक्त पट्टा संबंधित कार्यवाही तुरंत प्रभाव से रोकी जाए और पुलिस विभाग द्वारा नगर परिषद से बिना इजाज़त तामीर के जो निर्माण कार्य कर लिया गया है उसको गिराया जाए।
आयुक्त नगर परिषद Churu को ज्ञापन दिया है कि गढ़ परिसर Churu में पुलिस द्वारा जो नाजायज़ अतिक्रमण करके वहाँ पर जो बिल्डिंग बनाई जा रही है बिना इजाज़त तामीर के, वो नियमों को ताक में रख के उसको बंद किया जाए, जो निर्माण है उसको बंद किया जाए और इनको जो पट्टा निर्माण की पत्रावली और मांगी गई है वो पट्टा है वो इनको नहीं दिया जाए। गढ़ है वो नुजूल संपत्ति है और नुजूल संपत्ति में नगर पालिका किसी भी प्रकार का पट्टा जारी नहीं कर सकती है। और नगर पालिका के द्वारा और सरकार के द्वारा सन 2005 में गढ़ को ऐतिहासिक धरोहर घोषित की गई है और ऐसे किसी भी धरोहर में कोई नव निर्माण नहीं किए किए जाने बाबत आदेश पहले से हैं। इसके अलावा जो गढ़ परिसर है उसमें राज्य सरकार ने सौंदर्यकरण के लिए जो है पाँच करोड़ रुपए पास किए हैं, उसका भी काम अभी चल रहा है। तो ऐसे में जब पुलिस प्रशासन अपनी दादागिरी के द्वारा गढ़ पर नाजायज़ कब्जा करके अपनी बिल्डिंगें बना रहा है तो वो पाँच करोड़ रुपए जो है वो कहाँ से सौंदर्यकरण होगा और किस तरह गढ़ को संरक्षित किया जा सकेगा, इस पर सर्व समुदाय द्वारा, सर्व समाज द्वारा, अधिवक्ताओं द्वारा एक ज्ञापन आज आयुक्त नगर परिषद Churu को दिया गया है।